हेलो गाइज, वेलकम टो कीवे किचन किंग, आज हम रोटी से धोकला बनाएंगे, अगर आपकी रोटी बच जाए या फिर आप कुछ नया खाना चाहें, तो आप रोटी से धोकला बना सकते हैं, बहुत एजी रेस्पी, अगर आपको अच्छी लगे, तो प्लीज वीडियो क इसको बीच से कट कर लिया है, और वन टी इस्पून सफेद तीली, वन टी इस्पून धन्या पाउडर, वन टी इस्पून सफेद नमक, वन टेबल इस्पून शुगर, और हाफ टी इस्पून हल्दी पाउडर, इनो ले लिया है, टू टी इस्पून ओल, वन टी इस्पून राई हाफ का तोरी मठा हाफ का तोरी सूजी अब हम सारी रोटी को छोड़े छोड़े पीस में कट कर Л денगे अब हिसे जार में डाल करंगि ग्रैंड कर लिए है अब इसे बाउल में डाल लेंगे अब इसमें सूजी डाल लेंगे मठा हमने या मठा लिया है आप दही भी ले सकते हैं इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब वाटर डालेंगे और मिक्स करेंगे हमने इसमें वन कटोरी वाटर एट कर लिया है अब इसे ढख कर 10 मिट रख देंगे जिससे सूजी और रोटी दोनों अच्छे से फूल जाए 10 मिट हो गए हैं सूजी और रोटी अच्छे से फूल गई है रोटी को अच्छे से बारिक ग्राइंड करेंगे तो अच्छी तरह से फूल जाएगी अब हम इसमें सारे ingredients डालेंगे तो हमने healthy नमक और धनिया पाउडर और शुगर लिया था ये सब हमने डाल लिये हैं इसे mix कर लेंगे हमने one टेबल स्पून शुगर लिती तो half डाल लिये half नहीं डाली है अब इसमें oil डाल देंगे one टी स्पून mix कर लेंगे हमने अच्छे से mix कर लिया है अब जिसमें हम ढोकला बनाएंगे उस box में oil लगा लेंगे चारो साइड अच्छे से लगा लेंगे oil हमने लगा लिया है अब जो हमारा ढोकले का paste था इसमें इनो डालेंगे 1 teaspoon इनो थोड़ा सा इसकी उपर water डाल लेंगे 1 teaspoon और इससे आप mix कर लेंगे हलका साइग मिक्स करना है paste ready हो गया है अब हम एक गंजी रख देंगे 1 glass water डाल कर stand लगा देंगे और medium to high flame में ढख कर heat होने देंगे paste को बॉक्स में डाल लेंगे पेश्ट को हमने बॉक्स में डाल लिया है अब इसे गंजी में रख लेंगे water heat हो गया है अब इसमें रख देंगे 15 minutes के लिए medium to high flame में कवर करके रख देंगे जब तक मां ढोकला बन रहा है हम भगार बना ले रहे हैं तो ऑइल डाल देंगे वन टी इस्पून राई डाल देंगे अब इसमें मीठी नेम की पत्ती डाल देंगे चार-पांच दो हरी मिर्ज और तीली थोड़ा सा रोस्ट हो गया है अब इसमें हाफ का टोरी वाटर डाल देंगे और हाफ टेवल इस्पून शुगर जो थी वो डाल लेंगे और इसको medium flame पर boil होने देंगे बगार रेडी हो गया है गैस को आफ कर देंगे 15 minutes हो गया है अब हम चेक करेंगे यह देखिए ढोकला हो गया है अब हम गैस को आफ कर देंगे ढोकले को ठंडा होने देंगे ठंडा हो गया है अब इसे हम कट कर लेंगे इस तरह हम दोनों साइट कट कर लेंगे अब हम इसकी उपर बगार डाल लेंगे इस तरह से पूरे में यह हमने बगार डाल लिया है देखे कितना अच्छा डोकला आया है यह देखिए सॉफ्ट और कितना अच्छा दिख रहा है इसे आप जरूर ट्राइ करिएगा और हमें कमेंट करके उताइगा थेंक यू